Hey guys, welcome to my channel Born to Cook. मैं हूं स्वाति। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन के दानेदार ladoo. तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे हर आने वाले video का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेसन के दानेदार ladoo बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। तो लेते हैं सबसे पहले बेसन। एक Cup लिया है मैंने बेसन, जो भी आपके किचन में हो, दानेदार मोटा वाला जो भी चलेगा। ये मैंने लिया है एक Cup. चीनी ली है और ये मैंने लिया है एक Cup के लगभग घी। घी को हम सारा एक बार में नहीं यूज़ करेंगे, आप रिक्वायरमेंट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, सबसे पहले हम बनाएंगे चाशनी तैयार करेंगे। यहाँ पे जो है वो हम चाशनी थोड़ी सी अलग तरीके से तैयार करेंगे। यहाँ पे हम सूखी चाशनी बनाएंगे। जी हाँ, उसे तगार भी बोला जाता है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे गाइज, मैंने जो शुगर है वो थोड़ी सी अलग टाइप की आपको लग रही होगी। मेरे किचन में मैं ये देसी खांड यूज़ करती हूँ, वही वाली शुगर मैंने ली है। ये नॉर्मल शुगर से थोड़ी सी अलग होती है, दानेदार नहीं होती, बूरा शुगर भी नहीं होती। इसे देसी खांड के नाम से ही मार्केट में जाना जाता है। तो मैंने इसे लिया है। यहाँ पे मैंने थ्री फोर्थ Cup के लगभग डाला है इसमें पानी। अब हमने इसे चाशनी को बिल्कुल सुखा लेना है। हाई फ्लेम पे मैं इसे लगातार चलाते हुए पका रही हूँ। आप देख रहे हैं इसमें बॉयल आ चुका है। फ्लेम को हाई रखना और आपको इसको एक मिनट के लिए भी छोड़ना नहीं है, लगातार स्टर करते जाना है। चाशनी को हमने बिल्कुल सुखा लेना है। वैसे तो बेसन के ladoo कई तरीके से बनते हैं, आप आप चाहें तो इसमें बूरा चीनी भी डाल के बना सकते हैं। दूसरा तरीका होता है एक तार की चाशनी बनाने का। एक तार की चाशनी बना के भी आप बेसन के ladoo बना सकते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि आपको दानेदार ladoo चाहिए, दानेदार वाला टेक्सचर चाहिए, तो उसके लिए आपको जो है ये तगार बना के बनानी पड़ेगी। जो हम चाशनी सुखा रहे हैं इसे हम बोलते हैं तगार। तो चलिए स्टर करते रहते हैं, लगातार चलाते रहते हैं हाई फ्लेम पे। चाशनी जो है बिल्कुल भी नीचे लगनी नहीं चाहिए, इसे आप हिलाते रहेंगे। धीरे धीरे जो हमारी चाशनी है वो गाढ़ी होती जा रही है। देखिए काफ़ी सारे बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब हमारी जो चाशनी बहुत अच्छी बन रही है। इसके लिए आप कोई भी चीनी ले सकते हैं, बूरा चीनी भी ले सकते हैं, आप चाहें तो दानेदार चीनी भी ले सकते हैं। मैंने आपको जैसे भी बताया है, मैंने लिया है देसी खांड। देखिए लगभग काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। आप फ्लेम को थोड़ा सा लो कर देते हैं ताकि चाशनी जो है वो नीचे लग ना जाए। लगातार इसे हिलाते जाते हैं।
देखिए, देख सकते हैं आप टेक्सचर चाशनी का। मेरी जो चीनी है बिल्कुल साफ़ है, इसे मुझे क्लीन करने की ज़रूरत भी नहीं है। अदरवाइज़ अगर आपको लगता है आपकी चाशनी साफ़ नहीं बन रही है तो आप थोड़ा सा नींबू की बूंदें इसमें डाल सकते हैं या फिर आप दूध डाल सकते हैं। बट आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन बन रही है, ट्रांसपेरेंट है। यहाँ पे मैंने फ्लो, जो फ्लेम है उसको मीडियम रख रखा है, मीडियम से लो रख रखा है और मैं इसे लगातार चलाते जा रही हूँ। साइड्स पे भी नहीं लगने देना इसे। पाँच मिनट और लगेंगे, बस हमारी चाशनी जो है वो बिल्कुल रेडी होने वाली है। थोड़ा तेज़ी से इसे हिलाते जाएंगे क्योंकि साइड्स पे ये चिपकेगी। इस तरीके से अगर आप ladoo बनाते हैं तो थोड़ी सी मेहनत लगेगी गाइस, पर जो ladoo है बहुत अच्छे बनेंगे, दानेदार बन के रेडी होंगे। और एक बार आप ऐसे ladoo खा लेंगे तो बाहर से ladoo लाकर खाने बिल्कुल बंद कर देंगे। आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाले हैं। बदलते मौसम के हिसाब से बहुत हेल्दी भी हैं, टेस्टी तो ये होते ही हैं। देखिए झाग आना शुरू हो गया है। बस हमारी चाशनी जो है वो जमने वाली है। अब देखिए कैसे इसका टेक्सचर चेंज होता है। देखिए थोड़ी थोड़ी साइड्स पे ये लगने लग गई है, तो मैंने जो फ्लेम है वो बिल्कुल लो कर दी है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक चम्मच घी इसमें डाल देती हूँ ताकि जो हमारी चाशनी है वो साइड से चिपके नहीं और स्मूथ बने। ये देखिए, ये देखिए पानी जो है वो बिल्कुल सूख चुका है। अब इसे बिल्कुल तेज़ी से हिलाना है, जमने नहीं देना है। इसमें क्रिस्टल नहीं पड़ने चाहिए बिल्कुल भी। आप कोशिश कीजिए इसे स्पैचुला से दबाते हुए ऐसे हिलाते रहें। ये देखिए बस दो मिनट और लगेंगे, इसके बाद मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी। इसका कलर बिल्कुल वाइट आ जाएगा। बस यहाँ पे फ्लेम को करना है ऑफ और हमारी चाशनी को थोड़ा सा हम ठंडा होने देते हैं। क्रिस्टल्स को आप स्पैचुला से दबा दबा कर निकालते जाइए, बट don't worry, उसके बाद भी अगर आपके क्रिस्टल रह जाते हैं तो आप इस तरह से जो पोटैटो मैशर होता है उससे आप क्रिस्टल्स निकाल सकते हैं। उसके बाद भी आपके क्रिस्टल्स नहीं जाते तो आप इसे मिक्सर में डाल के थोड़ा सा चला लें, बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। देखिए काफ़ी हद तक मैंने इसके क्रिस्टल्स इस तरह से निकाल लिए हैं।
चाशनी को हम साइड में करते हैं और चलिए बेसन भूनते हैं। यहाँ मैंने जो वन कप घी लिया था उसमें से थ्री फोर्थ कप के लगभग मैंने घी डाला है कढ़ाई में। सारा घी एक बार में नहीं डालना है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से घी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। घी जो है वो गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी बेसन। देखिए, बेसन को डाल के इसे चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे भूनते जाना है। धीरे धीरे चलाते जाएँगे, साथ साथ इसे भूनते जाएँगे, इसे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और video कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आपके सजेशंस और आपके कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। तो गाइज़, यहाँ पे थोड़ा सा घी मैं और डाल देती हूँ, दो चम्मच के करीब। जैसा कि मैंने आपको बताया, सारा घी हमें एक साथ नहीं डालना, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से थोड़ा थोड़ा ऐड करते रहेंगे। फ्लेम को मैंने रखा है मीडियम और मैं साथ साथ इसे हिलाती जा रही हूँ। जब तक बेसन का जो कलर है वो थोड़ा सा ब्राउन नहीं हो जाता, हमें इसे भूनना है। बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए। भुनने की निशानी ये होती है कि जो बेसन के अंदर जो सारा घी है वो बाहर निकल आएगा, मतलब आपको पता चल जाएगा सारा जो घी है वो रिलीज़ कर देगा बेसन। यहाँ पे देखिए जो मेरी चाशनी थी वो बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। थोड़े थोड़े से इसमें क्रिस्टल्स हैं, तो इससे मैंने जैसे कि आपको पहले बताया था मिक्सर में डाल के थोड़ा सा चला लेंगे ताकि हमारी स्मूथ सी चाशनी बन के रेडी हो जाएगी। और यही अच्छी सी चाशनी जो है वो हमारे लड्डू में दानेदार टेक्सचर देने वाली है। तो ये देखिए हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है। अब देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है, बिल्कुल स्मूथ वाइट और दानेदार। देखिए इसे रखते हैं साइड पे और चलते हैं अपने बेसन के पास। हमारा जो बेसन है वो 50 परसेंट के लगभग भुन चुका है। आप देख रहे हैं धीरे धीरे इसमें जो जो घी है वो सेपरेट हो रहा है। मिक्सचर जो है वो स्मूथ होता जा रहा है। इसे लगातार हम चलाते जाएँगे। फ्लेम को मैंने मीडियम ही रखा है। आप देख सकते हैं धीरे धीरे जो बेसन का कलर है वो चेंज होने लगा है।
देख सकते हैं। देखिए, खुशबू भी आ रही है भुनने की। साथ साथ इसे हिलाते जाएँगे हम, छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। अब देख सकते हैं साइड्स पे हल्का हल्का ब्राउन कलर आ रहा है, काफ़ी हद तक जो है उसने घी छोड़ दिया है बेसन ने। बस पाँच मिनट और लगेंगे। टोटल मुझे इसे भूनते हुए दस मिनट हो चुके हैं। लो मीडियम फ्लेम पे मैं इसे भून रही हूँ। अब गाइस इस स्टेप पे मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी दालचीनी। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसका जो फ़ायदा है वो भी बढ़ जाता है। थोड़ा सा इलायची पाउडर हम डालेंगे। बहुत अच्छी खुशबू आएगी लड्डुओं में। बदलते मौसम के हिसाब से बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर भी है। देखिए, बेसन जो है वो काफ़ी हद तक भुन चुका है। आप देख सकते हैं इसमें जो बबल्स भी आ रहे हैं, ये भी निशानी होती है जो हमारा आटा या जो भी बेसन है वो अच्छे से भुन जाता है तो इसमें ऐसे बबल्स आने लग जाते हैं। घी पूरी तरह से सेपरेट हो चुका है और यही जो घी है वो हमें लड्डू बांधने में मदद करेगा। ये देखिए गाइस, आप देख सकते हैं कलर काफ़ी चेंज हो चुका है। जो कलर हमें चाहिए था वो हमें मिल चुका है, बिल्कुल ऑरेंज कलर। घी बिल्कुल सेपरेट हो चुका है और बेसन बिल्कुल रेडी है लड्डू बनाने के लिए। गैस की फ्लेम को ऑफ करते हैं। देखिए गाइज़, यहाँ पे मैंने एक बाउल में जो भुना हुआ बेसन है वो निकाल लिया है, बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हम लड्डू बांधते हैं। ये है हमारी पिसी हुई चीनी, चाशनी या तगार। इसमें हम ये वाला मिक्सचर ऐड कर देंगे। दोनों चीज़ें बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए, ध्यान रखिए, लेकिन इतनी ठंडी भी नहीं कि आप लड्डू बांध ही ना पाएँ। बस आप इसे हाथ लगा सकें, इतना ठंडा होना चाहिए मिक्सचर। इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आप मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी सी तगार आप साइड में रख सकते हैं और बाद में मिक्स कर सकते हैं। ये मैं डाल रही हूँ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करते हैं और लड्डू बनाते हैं। गाइज़, आप यहाँ देख सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आपके लड्डू अच्छे से बन नहीं रहे हैं तो आप थोड़ा सा जो घी है वो ऊपर से ऐड कर सकते हैं ताकि अच्छे से जो लड्डू हैं वो बाइंड हो जाएं। देखिए, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है।
चलिए अब इसके ladoo बनाते हैं। आप अपना मनचाहा साइज़ जो है, मुझे लग रहा है थोड़ा सा घी इसमें कम है तो मैं इसमें बचा हुआ जो एक चम्मच घी है वो भी ऐड कर देती हूँ। इस तरह कुल मिला के एक Cup ghee हमारा लगा है। एक Cup ही हमने besan लिया था और एक ही Cup हमने चीनी ली थी। तीनों चीज़ें जो है वो बिल्कुल बराबर क्वांटिटी में लगी हैं। फिर से इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर देते हैं। परफेक्ट कंसिस्टेंसी है अब हमारी। अब देखिए, अपने मनचाहे साइज़ के अब हम इसमें ladoo बना लेते हैं। आटे को भूनने में गाइस मुझे टोटल आठ मिनट लगे थे। बहुत ही जल्दी ये ladoo बन जाते हैं और बहुत टेस्टी बनते हैं, हेल्दी तो ये होते ही हैं। तो चलिए इनके बना लेते हैं ladoo. इसी तरह से हम बाकी के सारे ladoo भी बना लेंगे। एक Cup आटे से गाइस मेरे आठ ladoo बनकर तैयार हुए हैं। इसी साइज़ के आप चाहें तो साइज़ छोटा या बड़ा रख सकते हैं। तो देखिए गाइस ये हमारे ladoo जो है वो बन के बिल्कुल तैयार हो गए हैं। मैंने इसे ड्राई फ्रूट से थोड़ा सा सजा दिया है। ऊपर मैंने काजू लगाया है, आप मनचाहा ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आपके सजेशंस का मुझे हमेशा इंतज़ार रहेगा। जल्द मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।